चलो, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. आज हम लोग डिस्कस करेंगे Damage Prevention and control के बारे में। इसके पहले हमने पूरा दे दिया है पायरिला का क्लास, आप लोग हमारे वीडियो में जाके देख सकते हैं या आई बटन पे क्लिक करेंगे उसका लिंक आपको मिल जाएगा। सो प्लीज़ आप उसको क्लिक करें और जाके वीडियो को आरानी, आसान <laughs> सॉरी आसानी से आप लोग देख सकते हैं और आपको एंड तक बने रहिए, सारा playlist मिल जाएगा। तो चलते हैं हम डैमेज देखते हैं जरा। पायरिला का डैमेज नहीं बच्चा, ये ध्यान देना कि ये पायरिला को कोई डैमेज हम नहीं पढ़ाने वाले हैं, हम पढ़ाने जा रहे हैं पायरिला से होने वाले डैमेज। ये किस पे डैमेज करेगा, आई मीन गन्ने पे डैमेज करेगा, हम उसको देखते हैं। सॉरी थोड़ा सा कुछ बात को लेके मस्ती आ गई है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। With the help of rostrum, ध्यान देना बेटा, जब हम पायरिला की बात करते हैं, आई मीन ये जो बग है या पेस्ट है, इसके पास थूथन जैसी एक आकृति होती है, आप यूं कह सकते हो ऐसे सामने की तरफ ऐसा बना होता है, यूं भी शेप, वो रोस्ट्रम या सकर कहलाता है, जिसकी सहायता से, ये आपने डायग्राम में देखा होगा बेटा, यही चीज़ इसका रोस्ट्रम या पीकर बोला गया था। इसकी सहायता से ये क्या करता है कि मान लो यहाँ पे ये गन्ना है और इसमें ये क्या करेगा, पिक कर देगा, धंसा देगा। गन्ने पे तो नहीं धंसा रहा है, ये लीफ के सेल सैप पे ज़्यादा वो करता है प्रॉब्लम। तो यहाँ पे इसने क्या किया, धंसा दिया या चुभा दिया, और उससे क्या करता है, सेल सैप यानी सेल के अंदर भरे हुए लिक्विड को सक कर लेता है। यही चीज़ हमको इस, इसमें देखना है। और ये सक करने के कारण, अगर एक बात ध्यान देना, अब आपके माइंड में ये चल रहा होगा कि सर ये पत्ते को सक कर रहा है तो पत्ते से इस प्लांट को क्या इफेक्ट है। भाई सिंपल सी बात है, हमारे हाथ को तोड़ दो तो हम पे कोई प्रॉब्लम होगा? बहुत सारा प्रॉब्लम है, हम पढ़ा ही नहीं पाएंगे, लिखा ही नहीं पाएंगे, मुंह से कितना बोलेंगे, जब तक लिखेंगे नहीं चलेगा नहीं। सेम चीज़ें वही होती है कि प्लांट का तो सारा कुछ ये लीफ ही है, अगर ये कट कर दिया जाए या इसको सुखा दिया जाए तो ये प्लांट खत्म हो जाएगा, इसमें जो होने वाली प्रोडक्शन है वो घट जाएगी, क्योंकि यहीं से सारी चीज़ें ये करता है, food material I mean photosynthesis करके फूड का फॉर्मेशन ये लीफ के द्वारा करता है in the presence of sunlight. So you can say that here affected by Pyrilla. Now we discuss about damage of Pyrilla. With the help of rostrum the nymph and adult. अगर हम बात करें यहाँ पे जो रोस्ट्रम है किसके पास है, दोनों के पास है, निम्फ और एडल्ट दोनों के पास है। ये कर क्या रहे हैं, पायरिला, ये पायरिला का ही बात हो रहा है। पायरिला के जो निम्फ है और एडल्ट हैं दोनों क्या करते हैं, अपने रोस्ट्रम के थ्रू सक कर लेते हैं। सक करते हैं क्या चीज बेटा, cell sap of the leaf of sugar cane, यानी गन्ने की पत्ती की पास जो सेल है, यहाँ पे जो सेल है इसके अंदर जो लिक्विड है, तरल है, उसको ये क्या करते हैं, सक कर लेते हैं। और इसका इफेक्ट क्या होता है, एज ए रिजल्ट, इसका रिजल्ट क्या मिलता है, leaf become yellow and dry. पत्ती क्या होती है, पीली पड़ जाती है या फिर सूख जाएगी। ध्यान देना बेटा, या तो ये पीली पड़ जाएगी या सूख जाएगी। अगर पीली भी पड़ रही है तो सूखेगी बाद में, यही इफेक्ट है। फाइनली क्या है आगे, they release sweet sticky transparent, और वहां से रिलीज होता है, they release स्वीट स्टिकी ट्रांसपेरेंट लिक्विड, वहां से एक लिक्विड रिलीज होती है, स्वीटी होती है, मीठा सा होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, चिपचिपा होता है, नोन एज, उसको बोला जाता है हनी ड्यू। ड्यू मतलब आप जानते हो, डू द ड्यू, डर के आगे जीत है वो वाला, ओस की बूंदें, ड्यू मतलब होता है बूंदें, तो यहाँ हनी की बूंद निकलती है, ड्रॉप निकलता है, हनी ड्रॉप, ओस की तरह आप कह सकते हो, ड्रॉपलेट निकलता है वहां हनी का। ड्यू टू दिस, जिसके कारण क्या होता है, हार्मफुल फंगस वहां पे ग्रोथ कर जाते हैं, जो ब्लैक सूटी मोल्ड यानी काले से एक गांठ की तरह या चिपड़े की तरह वहां पे एकत्रित होने लगते हैं और ये पूरे पत्ते के ऊपर फफूंद से घेर लेते हैं। अट्रैक्ट द गुड ग्रोथ, ये ध्यान देना कि ये क्या है, जो हनी, हनी की बूंद इस पत्ते पे निकली हुई है, जिसके कारण क्या होगा बच्चा कि वहां हार्मफुल फंगस अट्रैक्ट होंगे इस पत्ते की तरफ, अट्रैक्ट होंगे, खींच के आएंगे, और good growth of black sooty mould, उस पत्ते पे एकदम फफूंद की पूरी ग्रोथ हो जाएगी, ब्लैक कलर की एकत्रित हो जाएगी, जिससे क्या होगा, ड्यू टू विच, जिसके कारण होने वाला क्या है, the rate of photosynthesis. I mean इस पत्ते पे अगर इसने चूस लिया चारों तरफ से सेल सैप को, तो यहां से हनी की, आई मीन इसके चूसने के बाद यहाँ पे ड्रॉपलेट निकलेगा, कुछ ड्रॉपलेट जो मीठा होगा, ट्रांसपेरेंट होगा। मान लो यहाँ पे अब हम दिखा दिए, यहाँ से ये चूस के निकल गया, तो इस पे थोड़ी थोड़ी बूंदों के रूप में ये निकला, और ये बूंदें क्या कर रही हैं कि अपने ऊपर एक ब्लैक स्पॉट से कवर करने जा रही हैं। ये कर दी कवर पत्ते के ऊपर, पत्ती अभी ग्रीन सी थी, इसके ऊपर ब्लैक स्पॉट से ये कवर कर दी। अब इसका इफेक्ट क्या होने वाला है, जो सन की लाइट है, ये हो गया सन, ये जो लाइट डायरेक्टली यहाँ पे सनरेज गिर रहा था, ये गिरेगा जरूर लेकिन रिफ्लेक्ट होके निकल जाएगा। उसका क्या कारण है, क्योंकि यहाँ पे एक ऑलरेडी लेयर बन चुका है ब्लैक स्पॉट, जो किससे हुआ है, ये स्वीट ड्यू जो यहाँ पे था। अब इसमें क्या होगा कि फोटोसिंथेसिस हो नहीं सकता, फोटोसिंथेसिस होगा नहीं तो ये अपने फूड मटेरियल को गन्ना बनाएगा नहीं, और गन्ने में अगर फूड मटेरियल बनेगा नहीं तो इसमें शुगर की मात्रा, इसके रस की मात्रा ऑलरेडी घट जाएगी और गन्ना कुछ पल बाद ड्राई हो जाएगा, सूख जाएगा। और रिजल्ट क्या होगा कि इसमें जो शुगर की क्वालिटी और क्वांटिटी है दोनों गिर जाएंगे, इफेक्टेड होंगे और फाइनली प्रॉब्लम किसान को होगा। तो चलते हैं आगे, देखते हैं क्या होता है। Due to this harmful fungus attract and good growth of black sooty mould, due to which the rate of photosynthesis is decreases. इसका रिजल्ट क्या होता है, फोटोसिंथेसिस की रेट गिर जाती है। भाई हमने पहले ही बोल दिया कि ये फोटोसिंथेसिस का रेट गिर जाएगा, डिक्रीजेस एज ए रिजल्ट। और उसका रिजल्ट क्या होगा, अभी एक रिजल्ट आपने देखा, अब दूसरा रिजल्ट किसका, फोटोसिंथेसिस का रिजल्ट देखिए कि ये फोटोसिंथेसिस अगर इस पौधे में नहीं होने वाला है तो क्या होगा। आई मीन इस गन्ने के पौधे में अगर फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तब उसका रिजल्ट क्या होगा, द यील्डिंग और प्रोडक्शन। किसका प्रोडक्शन? जो इस गन्ने से होने वाली प्रोडक्शन है, ये नहीं कि कीड़े की प्रोडक्शन, कीड़े अपने बच्चे के प्रोडक्शन की बात नहीं करेंगे। यहाँ बात होगा इस गन्ने के अंदर जो रस का प्रोडक्शन है, आई मीन शुगर का जो चीनी इससे निकलने वाला है, जो रस निकलने वाला है, इसकी प्रोडक्शन में क्या इफेक्ट आने वाली है, ऑफ शुगर केन डिक्रीजेस, गिर जाएगा। इन दिस वे, इस विधि में हम क्या देखते हैं, द क्वालिटी, जो गन्ने की क्वालिटी है, and quantity of sugar is affected by this pest. अब ये मत कह देना कि जो शुगर है वो नमकीन आने लगेगा या तीखा हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। ये चीनी अगर एक गन्ने से, मान लो सपोज दैट एक गन्ने से एक किलो अगर चीनी निकलने वाला था, ऐसा नहीं है, एक गिलास रस निकल जाए हुआ बहुत है, तो ये घट के मान लो कि 50 ग्राम 100 ग्राम इतना ही रह जाएगा, क्योंकि ये सूख चुका होगा। तो ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर देगा किसान के लिए। चलते हैं बेटा इसके प्रिवेंशन एंड कंट्रोल, क्योंकि ये इतना इफेक्ट कर देगा तो इसको बहुत जरूरी है कि पहले मार के हटाया जाए। तो चलते हैं हटाने हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, प्रिवेंशन एंड कंट्रोल। आपने अभी डैमेज देख लिया, डैमेज के बाद जरा हम इसको रोकने की बात करते हैं कि इस कीड़े को हम कैसे रोक सकते हैं फसलों में। पहला तो ये होता है कि अगर हम किसी फसल में कोई भी डैमेज से बचाना चाहें अपने फसल को, तो खेतों में फसलों का बदलाव कर दें। ज़रूरी होता है कि सीज़न के अनुसार फसलों का बदलाव अगर होता रहे तो ऑलरेडी उसके बदलने से ही कीड़े हट जाते हैं। और दूसरा क्या होता है कि कुछ उसमें हेर फेर बदल करना जरूरी है। जरा देख लेते हैं, there are following method for prevention and control of Pyrilla. क्या है कि यहाँ पे कुछ मेथड दिए गए हैं जो इसको रोकने के लिए बहुत यूजफुल है। जरा देख लेते हैं क्या क्या है। Egg masses should be collected and destroyed by burning और स्प्रेइंग ऑफ फिनाइल वाटर, यानी फिनाइल वाटर के थ्रू हम इसके एग को क्या कर ले, कलेक्ट, इसके थ्रू नहीं, मतलब ये कर लें कि पहले हम इसके अंडे जहाँ जहाँ पे हैं उनको कलेक्ट कर लें, उसको अगर नष्ट कर सकते हैं तो करें, या फिर हम क्या करें, बर्निंग जला दें, या फिर स्प्रेइंग ऑफ फेनिल वाटर, यानी फिनाइल वाटर अगर है तो उस पर हम छिड़काव कर दें तो वो नष्ट हो जाएगा या ख़त्म हो जाएगा, उसका एग ख़त्म कर दें तो इनके कीड़े को हटाया जा सकता है। नेक्स्ट क्या है, the quantity the quantity of nitrogen should be well balanced in the soil. जिस खेत में गन्ने का फसल उगाना है वहाँ नाइट्रोजन का छिड़काव ऐसा होना चाहिए या नाइट्रोजन की मात्रा जो मिट्टी में है वो हमको नपी तुली देख लेनी चाहिए कितना है, उसके हिसाब से, आई मीन बैलेंस्ड होनी चाहिए इसके लिए।
नेक्स्ट पॉइंट है resistant varieties of sugar cane should be taken, यानी गन्ने की ऐसी वैरायटी ले जो रेजिस्टेंट हो। जैसे क्या होता है, घड़ी ऐसा लो जो वाटर रेजिस्टेंट हो, पानी में आप कूद जाओ तो भी ना फर्क पड़े। मोबाइल रेजिस्टेंट आप लोग देख ही रहे हैं कि लोग ले रहे हैं, जिसको पानी में डुबा दो तो भी फर्क ना पड़े, वैसे ही गन्ने भी रेजिस्टेंट हैं। वाटर रेजिस्टेंट की बात नहीं करेंगे गन्ने में, ये कैसे होने चाहिए, कीड़े प्रूफ होने चाहिए, मतलब कीड़ा रेजिस्टेंट की कीड़ा उस पर इफेक्ट ना करने पाए। जैसे उसमें कुछ वैरायटी है को 385, को 0238, तो ये गन्ने की कुछ वैरायटीज़ हैं बच्चा। भाई हम एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से नहीं है इसलिए इसके बारे में बहुत डीप आपको हम नहीं दे सकते हैं, लेकिन ज़रा आप लोगों को अगर मालूम है तो इस को के बारे में हमें भी ज़रूर जानकारी दें। आप लोग सर्च करें और अपने आसपास पड़ोस में जो खेती करते हो ज़रा उनसे सलाह लें, या एग्रीकल्चर फील्ड से जो जुड़ा हो थोड़ा उससे नॉलेज लें कि ये को का मतलब क्या हुआ। फिर मिलते हैं हम डिस्कशन में अपने टेलीग्राम के लिंक पे, वहाँ डिस्कस होगा तो बात किया जाएगा कि को का मतलब क्या है। एक पॉइंट और है बेटा, जरा ध्यान देना, ratoon crops should be avoided. यहाँ पे एक पॉइंट नोट करने वाली है, जो रतून क्रॉप दिया हुआ है शुड बी अवॉइडेड, इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे जिस खेत में, ये मान लो खेत हो गया, यहाँ पे गन्ने का पौधा उगा दिया गया, ये गन्ने के पौधे उगा दिए गए इस खेत में। अब क्या होता है कि कुछ किसान क्या करते हैं कि इस सत्र का गन्ना ये कट करके यहाँ से निकाल लिए, इतना कट करके निकाल लेंगे, मिट्टी में ये इतने दबे रह गए और कुछ इसकी ऊपर की पोर्शन को छोड़ देते हैं। इससे उनको फ़ायदा क्या होता है कि ये इन्होंने निकाल लिया, ये पॉइंट गन्ने का हटा दो, इन्होंने क्या किया, इतना निकाल लिया। ध्यान देना बेटा, वीडियो पे बने रहोगे तभी आपको समझ में आएगा। और इतने गन्ने के फसल को ज़मीन में रहने दिया। अब जो ही सीजन आएगा, ये कट करने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे, पानी का भराव कर देंगे, फिर सीजन आएगा और ये फिर इसमें से बडिंग होगी और ये गन्ने का पौधा ग्रोथ करने लगेगा। ये चीज़ को अवॉइड करना है। अगर गन्ने की अच्छा अच्छी फसल पानी है तो इसको अवॉइड करना है, यहाँ पे इसके बदले न्यू फसल का ग्रोथ करना है, क्योंकि ये रहेगा कहीं ना कहीं इसके कीड़े के अंडे या कुछ पड़े रहेंगे, फिर इसके चलते वो पनप जाएंगे। इसलिए यहाँ तुरंत मिट्टी का बदलाव, आई मीन जुताई किया जाए, इंसेक्टिसाइड का छिड़काव किया जाए, बीएससी का छिड़काव किया जाए, पानी में फेनिल डाल के सिंचाई की जाए, फिर उसके बाद फिर से जुताई की जाए और धूप लगने के लिए छोड़ देने के बाद फिर से गन्ने का बुआई किया जाए, तो यहाँ परफेक्ट गन्ना आपको मिल जाएगा। तो ये चीज़ आपको अवॉइड करना होगा अगर इससे बचना है तो। रतून क्रॉप अवॉइड, यानी ये जो काट के छोड़ने वाली है कि नेक्स्ट जनरेशन में फिर ये निकल जाएगा, ये काम हटा देना है, इसकी फिर से एकदम जुताई कर देनी है, यहाँ से क्रॉप हटा के नई क्रॉप लानी है आपको। नेक्स्ट पॉइंट है the dusting of insect infested crop by BSC. जहां पे ये लगे हुए हैं कीड़े या खराब हो रहे हैं पौधे, वहां बीएससी का छिड़काव किया जाए, बेंजीन हेक्साक्लोराइड का छिड़काव किया जाए, जिससे होगा क्या कि ये नष्ट हो सकते हैं कीड़े।
Spraying of insecticide is more effective, और सबसे ज़्यादा इफेक्टिव क्या होता है कि इन फसलों में इंसेक्टिसाइड का छिड़काव किया जाए। आई होप आप लोगों को ये एकदम क्लियर हो गया होगा। तो आप लोगों का ये पोर्शन एकदम कंप्लीट हो गया, क्योंकि हमने इसमें पढ़ा दिया आपको गंदी बग पढ़ा दिया, पायरिला पढ़ा दिया और ये लीफ हॉपर Sugarcane. तो ये रहे पेस्ट। अभी हम वेक्टर की तरफ चलेंगे, जो आपको पढ़ना क्या है, रोडेंट्स है, टर्माइट्स हैं, कुछ इसमें जो भी हैं जरा हम देख लेंगे कि अगर इसमें भी कुछ बचा है तो वो भी देंगे बेटा, ऐसा नहीं है कि अभी कंप्लीट हो गया तो हम बोल देंगे कि कंप्लीट है। लेकिन यहाँ से जो एग्जाम में आने वाली पोर्शन थी ये हमने इसको कंप्लीट कर दिया है। अभी कुछ पोर्शन वो भी एग्जाम में आने वाला है, जैसे अभी टर्माइट पढ़ना है, फिर रोडेंट्स पढ़ने हैं, तो इन सबको भी हम नेक्स्ट वीडियो में आपको देंगे। और जो भी नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, शेयर नहीं किए तो अभी तुरंत आप लोग शेयर करो और शेयर तेज़ी से करो जिससे हमारा वीडियो और ज़्यादा ग्रोथ करे। Thank you for watching my video. Like का बटन जरूर प्रेस करें।